नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Puja Path Upay में आपका हृदय से बहुत बहुत स्वागत है। आप भी यदि चाहती हैं कि आपके पति की आयु लंबी हो और आपको अखंड सुहाग प्राप्त हो, अखंड सौभाग्य प्राप्त हो, तो आप अपने जीवन में इन नियमों को जरूर ही मानिएगा। दोस्तों, जाने अनजाने में हम बहुत सारी गलतियां करते रहते हैं जिनका हमें एहसास ही नहीं होता है, तो कहीं आप भी तो ऐसी गलतियां नहीं करते हैं, तो आइए उन पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, आपने मेरा चैनल अभी तक यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और घंटी का बटन जरूर दबा दीजिएगा। एक सुहागन महिला को हमेशा ही सज संवर करके रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि मैले कुचैरे कपड़े पहने, दो चार दिन चोटी ही नहीं करी, ऐसा बिल्कुल भी ना करें। यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में भरपूर खुशियां रहें तो आप अपने शरीर को सजा बजा करके रखिएगा, जैसे कि बिंदी, चूड़ी, बिछिया और मावर वगैरह लगा करके रखें। ऐसा करने से हमारे पति की उम्र लंबी होती है। एक पत्नी को हमेशा चरित्रवान रहना चाहिए। अपने पति के अलावा और किसी के बारे में उसको सोचना तक नहीं चाहिए। एक धर्म पत्नी में वो ताकत होती है जो पति के जीवन में आने वाली बड़ी से बड़ी परेशानियों को भी रोक देती है। आप भी सद्मार्ग पर चलें और अपने पति को भी अच्छे मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करें। दोस्तों, जो बड़े-बड़े तीज त्योहार आते हैं, बड़े-बड़े पर्व आते हैं, उन पर हमें पूजा पाठ करना चाहिए और सुहाग का सामान जरूर दान करना चाहिए। इससे हमारे पति की आयु लंबी होती है। अखंड सौभाग्य प्राप्त करने के लिए रोज की पूजा में गौरी माता को सिंदूर अवश्य चढ़ाएं। दुर्गा माता है, गौरी माता है, लक्ष्मी माता है, सभी को सिंदूर जरूर लगाना चाहिए। और फिर गौरी माता की मांग से थोड़ा सा सिंदूर आप अपनी मांग में भरिए और भरते समय आपको ये दो मंत्र बोलने हैं। पहला मंत्र है, सर्वे मंगल मांगले शिवे सर्वार्थक साधिके शरणे त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमो स्तुते। दूसरा मंत्र है, देहि सौभाग्यमारोग्यम देहि मे परम सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दशो जहि। ये दोनों मंत्र बहुत ही पावरफुल हैं और इन मंत्रों का उच्चारण करते हुए आपको अपनी मांग में सिंदूर भरना चाहिए। ऐसा करने से आपके पति की आयु लंबी होगी और आपको अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी। जीवन में जो भी समस्याएं हैं या आने वाली हैं वो सहज ही दूर हो जाती हैं माँ भगवती जगदम्बा की कृपा से। दोस्तों, एक सुहागन महिला को कभी भी गुरुवार के दिन, मंगलवार के दिन और शनिवार के दिन अपने बालों पे कैंची नहीं चलवानी चाहिए, ना ही आईब्रो बनवानी चाहिए। इससे पति को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और धन की भी हानि होती है।
और कभी भी गुरुवार के दिन आप अपने बालों को ना धोएं। गुरुवार के दिन बालों को धोना बहुत ही अशुभ माना जाता है, इससे लक्ष्मी की हानि होती है। वीडियो अच्छी लग रही हो दोस्तों तो लाइक they दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय माता की लिखिएगा। दोस्तों, मासिक धर्म के दौरान आपको सुहाग का सामान स्पर्श नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ही पवित्र होता है। और यदि आपको कभी ऐसा पड़ जाए कि मतलब जैसे शादी वगैरह पड़ जाती है तो अब क्या करें, ऐसी स्थिति में हमें करना ही पड़ता है, तो आप सिर धुल सकते हैं। सिर धुल करके और उस समय के लिए थोड़ा सा सामान आप अपने लिए अलग रखा करें, वो सामान आप यूज कर लें, लेकिन जो आपका अच्छा है उसको आप स्पर्श ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। दोस्तों, अपने पति के हाथ पर यानी पति की हथेली पर कभी भी नमक नहीं देना चाहिए। जैसे नहीं कभी-कभी लोग मांग देते हैं कि लाओ थोड़ा सा नमक दे दो, थोड़ा सा कम है डाल लें, तो हथेली पर रख करके नहीं देना चाहिए। या तो आप कटोरी से दें या आप स्वयं ही उनकी थाली में रख दें। हथेली पर नमक देने से आपस में कलह पड़ने लगता है। दोस्तों, आजकल ऐसा चलन हो गया है कि एक ही थाली में पति पत्नी दोनों खाने लगे हैं, या कहीं कहीं तो मैंने ऐसा देखा है कि बेचारी पत्नी जो होती है वो पहले खा लेती है, उसके बाद में वो पति खा लेता है। तो ये बिल्कुल ही गलत है। आप कभी भी अपने पति को अपना जूठा खाना ना खिलाएं, कोई भी जूठी चीज पति को ना दें, पहले उन्हें पा लेने दें, उसके बाद आप स्वयं खाएं, या फिर आप दोनों साथ-साथ खा सकते हैं, लेकिन अलग-अलग बर्तन में खाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपके पति जैसे ही कहीं बाहर जा रहे हैं, जैसे कि ऑफिस जा रहे हैं या एक दो दिन के लिए कहीं घर से बाहर जा रहे हैं, तो उनके जाते ही तुरंत घर में झाड़ू पोंछा नहीं करना चाहिए। बहुत ही अशुभ होता है, अमंगलजनक होता है, और ना ही सर धुल के नहाना चाहिए। ऐसे कोई स्थिति अगर आपके सामने आ जाती है तो आप थोड़ी देर इंतजार करने के बाद कुछ एक आध काम कर लें। घर में जैसे यदि पानी नहीं भरा है तो एक बाल्टी आप पानी भर लीजिएगा, उसके बाद आप कोई भी काम कर लीजिएगा। दोस्तों, विधवा स्त्री से कभी भी घृणा नहीं करनी चाहिए, उन्हें हमेशा प्यार और पूरा सम्मान देना चाहिए, क्योंकि समय किसी के हाथ में नहीं होता है, कब किसके साथ क्या हो जाए ये कोई नहीं जानता है। उन्हें कभी भी हीन भावना के साथ नहीं देखना चाहिए। विधवा स्त्री को परेशान करना बहुत ही बड़ा पाप होता है। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को सभी के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अभी तक लाइक नहीं दिया है तो दे दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नई जानकारी में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय माता की दोस्तों, राधे राधे।